तो हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी वीडियो में। फ्रेंड्स आज हम देखेंगे फ्रेंड्स हमारा जो नया यूजेज है वो है चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, इसके पहले हमने देखा था गेट ऑफेंडेड का, आज हम देख रहे हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है Come What May, मतलब चाहे कुछ भी हो जाए। इसको किसी भी सेंटेंस में अपनी डेली लाइफ में कैसे बोलते हैं फ्रेंड्स, आइए उसको समझते हैं। सबसे पहले है चाहे कुछ भी हो जाए मैं अंग्रेजी सीख कर रहूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि हमारा मिशन है अंग्रेजी सीखना। चाहे कुछ भी हो जाए मैं उससे कभी बात नहीं करूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, या फिर चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहाँ नहीं जाऊंगा से रिलेटेड हमारा जो सेंटेंस होता है फ्रेंड्स, ये जो हमारा है यूजेस, उसको हम कैसे लगाएंगे उसको समझते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले है चाहे कुछ भी हो जाए को क्या बोलेंगे, Come What May. ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, चाहे कुछ भी हो जाए, तो सबसे पहले हम लिखेंगे Come What May के बाद हमारा सेंटेंस होगा फ्रेंड्स। ठीक है, हम ऐसे ही लगाएंगे। आइए देखते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए तो Come What May, चाहे कुछ भी हो जाए, कॉमा है तो कॉमा, मैं अंग्रेजी सीख कर रहूंगा, I will learn English. ठीक है, कोई चीज अगर करके रहूंगा, अगर वो निश्चित रूप से है तो आई के साथ वैसे शैल लगता है, लेकिन अगर निश्चित रूप से किया जाए तो आई के साथ क्या लग जाएगा फ्रेंड्स, विल लग जाएगा। ठीक है, Come What May I will learn English, चाहे कुछ भी हो जाए, सेम है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, Come What May. Come What May मतलब चाहे कुछ भी हो जाए मैं उससे कभी बात नहीं करूंगा। ठीक है, I will कभी नहीं का मतलब होता है नेवर। ठीक है, टॉक मतलब होता है बात करना, टू हिम किससे, उससे। Come What May I will never talk to him. ठीक है फ्रेंड्स, चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहां नहीं जाऊंगा। Come What May, Come What May comma I will नहीं जाऊंगा, I will not go there. ठीक है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहां नहीं जाऊंगा। Come What May I will never go there. ठीक है फ्रेंड्स, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स। इसी प्रकार से आप अपने मन से चार पांच एग्जाम्पल लगाइए, Come What May प्लस सेंटेंस लगाइए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स लाइक करिए, शेयर करिए, नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.